किसी भी देश या राष्ट्र की जो असली संपत्ति होती है वो वहाँ की जनसंख्या होती है। जो वहाँ का मानव समुदाय है वो उसकी असली संपत्ति या उसका असली धन होता है, कीमती धन होता है। वो क्यों? क्योंकि चाहे वहाँ कितने ही कीमती संसाधन मिले, चाहे हम बात कर लें हीरा, सोना, चांदी, लोहा, कोयला, कितने भी महत्वपूर्ण संसाधन हो, लेकिन उन सभी संसाधनों का जो उचित उपयोग है या कैसे उपयोग में लाया जाए और उसे अपने राष्ट्र के विकास में उसकी भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका रखी जाए, ये सब का जो उत्तरदायित्व है या हम ये कहें कि ये सभी कार्य जो है वो वहाँ रह रहे जो मानव समुदाय या जनसंख्या है उनके द्वारा की जाती है। तो संसाधन कितने भी मिले, लेकिन जब तक वहाँ का मानव समुदाय या वहाँ की जो जनसंख्या है वो विकसित ना हो, शिक्षित ना हो, हाँ, उन्नत प्रौद्योगिकी में दक्ष ना हो, तब तक हम कह सकते हैं कि वहाँ जितनी भी जितने भी कीमती संसाधन मिले वो सब बेकार है। अब हम ये देखते हैं कि हमारे भूगोल में इस जनसंख्या या हम कह रहे हैं कि जो मानव संसाधन की बात कर रहे हैं कि सबसे कीमती मानव संसाधन है, तो इसका अध्ययन क्यों किया जाए? तो मैं आपको बता दूँ कि भूगोल के जो दो महत्वपूर्ण पक्ष हैं या जो उसकी दो महत्वपूर्ण शाखाएँ हैं, जिसमें हम एक की बात करते हैं भौतिक भूगोल और दूसरा जो है वो मानव भूगोल। तो इस मानव भूगोल में हम आ, ये कहें कि इस मानव भूगोल का महत्वपूर्ण केंद्र या जो पूरा अध्ययन है मानव भूगोल का, वो सिर्फ और सिर्फ मनुष्य के इर्द गिर्द या मानव के इर्द गिर्द ही घूमता है, क्योंकि हम इस मानव भूगोल में उन सभी बातों का अध्ययन करते हैं, जैसे कि वह रह रहे वहाँ किसी भी देश, राष्ट्र, समुदाय या हम पूरे विश्व की बात करें, वहाँ जो भी मानव समुदाय रहता है, जो जनसंख्या रहती है, आ, उसकी पूरी विशेषताओं के विषय में, आ, उसके द्वारा की गई जो विकास के नए-नए आयाम हैं, इन सभी बातों का अध्ययन करते हैं। फिर जब हम जनसंख्या की विशेषताओं की बात करें तो ये जो जनसंख्या है वो आ, मैं फिर से कहूँगी, वो विश्व के संदर्भ में होगा या आ, किसी राष्ट्र के संदर्भ में हो सकता है या फिर किसी प्रदेश के संदर्भ में हो सकता है। तो वहाँ उस जनसंख्या का वितरण कैसा है, घनत्व कैसा है और उस जनसंख्या की जो जनसांख्यिकी विशेषताएँ हैं, फिर हम बात कर लें कि वहाँ प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या या साक्षरता की बात करें, वहाँ लोगों के द्वारा किए जा रहे कार्य जिसे हम व्यवसाय कहते हैं, तो उस व्यावसायिक संरचना के विषय में हम बात करें और सभी चीज़ों का जो अध्ययन है वो इस मानव भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। इसीलिए चूँकि ये मानव भूगोल का प्रमुख केंद्र बिंदु है, उसकी धुरी है, इसलिए आ, हमें जनसंख्या का अध्ययन जो है वो एक अनिवार्य विषय वस्तु बन जाती है। तो आइए आज हम बात करते हैं मानव भूगोल के अंतर्गत इसी विश्व की जनसंख्या, उसके वितरण और घनत्व प्रारूप पर। तो सबसे पहले तो हम ये देख लें, अभी हमने बात की कि किसी भी राष्ट्र की जो असली संपत्ति या धन जो है वो वहाँ का मानव समुदाय या जनसंख्या होती है। अब ये जो जनसंख्या है, हम ये देखें कि हमारे पूरे विश्व पर, चूँकि हम विश्व के संदर्भ में बात कर रहे हैं, तो हम ये देखते हैं कि हमारे ग्लोब पर, इसे हम दो हिस्सों में बांटते हैं अपने ग्लोब को। ज़ीरो डिग्री भूमध्य रेखा जो है, इसके उत्तर का जो क्षेत्र है इसे हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं और इसका जो निचला क्षेत्र है इसे हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो इस उत्तरी गोलार्ध में हम देखें स्थल भाग की अधिकता है और दक्षिणी गोलार्ध में जलीय हिस्से की अधिकता है। या हम ये कहें कि पूरे पृथ्वी के जो 29 परसेंट हिस्से हैं जहाँ पर भूमि है, तो इस भूमि के या हम कहें कि स्थल मंडल के इतने भूभाग पर जो जनसंख्या निवास करती है उसके ही विषय में हम आज बात करेंगे। तो देखें कि उत्तरी गोलार्ध में चूंकि हमने कहा कि ये स्थलीय गोलार्ध के नाम से भी हम जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर महाद्वीप के अधिकतर जो धरातली हिस्से हैं वो आते हैं, तो इस उत्तरी गोलार्ध में विश्व की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। लेकिन हम वहीं जब दक्षिणी गोलार्ध को देखते हैं तो दक्षिणी गोलार्ध को हम जलीय गोलार्ध के नाम से भी जानते हैं और यहाँ पर दक्षिणी अमेरिका का दक्षिणी हिस्सा या अधिकांश हिस्सा हम बात करें और साथ ही साथ अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका, इसके ही जो हिस्से हैं वो अधिकांश हमें देखने को मिल रहे हैं, तो हम इसे जलीय गोलार्ध कह रहे हैं। और इस दक्षिणी गोलार्ध में पूरे विश्व की जनसंख्या का लगभग 20 प्रतिशत हिस्सा जो है वो निवास करता है।
अब आ, विश्व की इस जनसंख्या के जो हम आ, वितरण की बात करते हैं तो हम ये देख लेते हैं कि पूरे विश्व में ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है और ध्यान देने योग्य है कि विश्व का जितना भी हिस्सा है उसमें हम देखें उसके केवल 10 प्रतिशत भाग पर पूरे विश्व की लगभग 90 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है और 90 प्रतिशत भूभाग पर केवल 10 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो निवास करती है। इतनी असमानता हमें जनसंख्या के वितरण के संबंध में देखने को मिलती है। अब आ, हमने जो कहा कि जो अधिकांश जनसंख्या, जब हम बात कर रहे हैं कि आ, इसके लगभग 10 प्रतिशत भूभाग पर 90 प्रतिशत जनसंख्या निवास कर रही है, तो उसमें भी हम देखें कि विश्व के अधिकांश कौन से हिस्से आते हैं, तो इसमें आपका हम एशिया महाद्वीप में रहते हैं और हमारे इस एशिया महाद्वीप में हम देखें कि एशिया का दक्षिणी हिस्सा, पूर्वी हिस्सा, दक्षिणी पूर्वी हिस्सा और साथ ही साथ उत्तरी अमेरिका की जब हम बात करते हैं तो उत्तर अमेरिका का उत्तर पूर्वी भाग और साथ ही जो यूरोप है तो उत्तर पश्चिमी यूरोप, यूरोप का उत्तर पश्चिमी भाग, ये जो क्षेत्र हैं पूरे विश्व के वो सबसे सघन आबाद क्षेत्र हैं, या हम कहें कि यहाँ पर विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या निवास करती है। और साथ ही इसमें भी सर्वाधिक जनसंख्या जो है वो सिर्फ और सिर्फ आ, हमारे पूर्वी, दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी एशिया में ही निवास करती है। तो यहाँ पर ये जनसंख्या मिल रही है क्योंकि हम देखते हैं यहाँ की जलवायु अनुकूल है और लोगों को यहाँ पर रोजगार के साधन जो है वो बहुत अधिक मात्रा में मिलते हैं क्योंकि मानसूनी जलवायु वाला क्षेत्र है और साथ ही यहाँ का जो धरातल है वो मानव निवास के अनुकूल है। इसी संदर्भ में हम देखते हैं कि भाई यहाँ पर तो सघन आबाद क्षेत्र है, लेकिन इसके साथ ही साथ हम देखें तो अफ्रीका का पूरा आंतरिक भाग, अफ्रीका के आंतरिक भाग के साथ साथ उत्तरी अमेरिका और पूरे यूरेशिया का जो पठारी और पर्वतीय क्षेत्र है, साथ ही हम कहें उत्तरी अमेरिका और यूरेशिया का जो ध्रुवीय क्षेत्र है जो हमेशा वर्ष भर बर्फ से ढका हुआ रहता है, ऐसे क्षेत्र शामिल हैं। और साथ ही साथ मध्य और अधिकांश जो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है और इसके साथ ही पूरे विश्व के जितने भी पर्वतीय और पठारी भूभाग हैं, यहाँ पर हम देखेंगे कि जो जनसंख्या का वितरण है या फैलाव है वो बहुत कम, हम एकदम निर्जन प्राय कह सकते हैं बहुत से क्षेत्र को तो, और बहुत से क्षेत्रों में हम देखेंगे कि जनसंख्या की बसाहट जो है वो बहुत ही विरल, बहुत ही कम देखने को मिलती है।
अब जनसंख्या के संदर्भ में एक और महत्वपूर्ण बात देखते हैं कि जो 21वीं सदी का आरंभ है, तब विश्व की जनसंख्या जो है वो 600 करोड़ हो गई थी और अब ये लगातार रुकने का नाम नहीं ले रही है, बढ़ती ही जा रही है। और वर्ष 2010 का जो वर्ष था, तब हम देखेंगे कि ये विश्व की जो जनसंख्या है वो लगभग 700 करोड़ के पास पहुंच गई है। तो हमने देखा कि जो जनसंख्या का फैलाव है वो पूरे विश्व में असमान रूप से देखने को मिल रहा है। इसी संदर्भ में या मैं ये कहूँ कि एशिया महाद्वीप में जो हमने जनसंख्या के वितरण की बात की कि पूरे एशिया महाद्वीप में विशेष रूप से दक्षिणी, पूर्वी और दक्षिण पूर्वी एशिया जो है, यहाँ पर जनसंख्या की सघन बसाहट पूरे विश्व के मुकाबले यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या बसती है, निवास करती है। तो इसी में जो जॉर्ज बी क्रेसी हैं, उनकी एक टिप्पणी है एशिया के जन जनसंख्या के संदर्भ में। वो कहते हैं कि एशिया के बहुत कम भूभाग पर बहुत अधिक जनसंख्या निवास करती है और बहुत अधिक भूभाग पर एशिया की बहुत कम जनसंख्या निवास करती है। तो सच ही तो है। हम देखें एशिया की, हम फिर से कह रहे हैं कि एशिया का पूर्वी, दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी एशिया का भाग, जिसमें हम बात कर लें हमारा भारत आ जाता है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, इंडोनेशिया है, चीन हो गया, जापान हो गया, ये सब ऐसे देश हैं जहाँ पर बहुत अधिक जनसंख्या निवास करती है। लेकिन हम चले जाएं उसके पश्चिमी या जो उत्तर क्षेत्र है, उत्तरी भाग जो है, जिसमें रूस का भी हिस्सा जो है, जिसे हम साइबेरिया के नाम से जानते हैं, ये ऐसे हिस्से हैं जो बहुत बड़ा भूभाग तो कवर करते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत ही कम जनसंख्या जो है वो निवास करती है। तो बोर्ड परीक्षा के हिसाब से आपसे पूछा जा सकता है, जो जॉर्ज बी क्रेसी है, इनका ये कथन पूछ देगा और कह सकते हैं, क्या ये पूछा जा सकता है कि ये कथन किसका है, या इसी संदर्भ में जॉर्ज बी क्रेसी का क्या कथन है, ऐसे भी इस प्रश्न को पूछा जा सकता है। तो आप इस पर थोड़ा ध्यान देंगे। अब हम आगे बात करते हैं कि आपके सामने ये एक चार्ट है और ग्राफ भी आपको अपने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसमें आप देख रहे हैं विश्व के जो 10 सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं, जिसमें क्रमशः आप देख रहे होंगे, पहले नंबर पर हमको पता है कि विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या जो है वो चीन में है और दूसरे नंबर पर हमारा भारत देश है। तो पहला चीन, भारत, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका, इसके बाद इंडोनेशिया है, ब्राज़ील है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश, नाइजीरिया, रूस और दसवें नंबर पर जापान है। तो ये आपको सामने दिख रहा है कि विश्व के दस सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश। इस पर बात करने से पहले मैं ये बता दूँ आपको कि जनसंख्या का वितरण जो है आ, उसका हम अर्थ समझ लेते हैं। जनसंख्या के वितरण का अभिप्राय जनसंख्या के फैलाव से है। मतलब विश्व, राष्ट्र या किसी क्षेत्र या प्रदेश विशेष में जो जनसंख्या मिलती है वो किस तरह से वितरित है, किस तरह से फैली हुई है उस पूरे क्षेत्र पर। तो जनसंख्या वितरण का अभिप्राय जनसंख्या के फैलाव से है। अब जब हम इसके प्रारूप की बात कर रहे हैं तो हम ये देख लेते हैं कि ये सभी जगह आपको असमान रूप में देखने को मिल रहे हैं। तो तीन जो पैटर्न है विश्व जनसंख्या प्रारूप के, उसमें हम बात करते हैं। पहला है प्रथम श्रेणी का प्रारूप। प्रथम श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत ऐसे क्षेत्र आते हैं जहाँ पर जनसंख्या की बहुत अधिक सघन बसाहट मिलती है, बहुत ज़्यादा लोग निवास कर रहे हैं। और इसके अंतर्गत हम देख लेते हैं, फिर से हमारा एशिया आ गया, जिसमें एशिया का पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और पूर्वी हिस्सा जो है वो शामिल है। इसके साथ ही पश्चिमी यूरोप के देश जहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में औद्योगिकरण हुआ है, तो पश्चिमी यूरोप के देश में भी हमको जनसंख्या जो है वो बहुत अधिक मिलती है, एक सघन बसाहट मिलती है जनसंख्या की। इसके साथ ही साथ रूस का दक्षिण पश्चिमी भाग, पूरा जो रूस है उसका दक्षिणी पश्चिमी हिस्सा, ये भी एक सघन बसाहट वाला क्षेत्र है। उत्तरी अमेरिका का उत्तर पूर्वी भाग और इसके साथ कनाडा का जो सेंट लॉरेंस क्षेत्र है, ये जनसंख्या के प्रथम श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत आते हैं और ये ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर जनसंख्या का, मानव समुदाय का, मानव समूह का एक बहुत बड़ा भाग, बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो निवास करता है। इस ग्राफ से आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि विश्व की जो कुल 60 प्रतिशत जनसंख्या है वो इन 10 अधिकतम जनसंख्या वाले देशों में निवास करती है। और इसमें भी हम देखेंगे कि इसकी जो 40 प्रतिशत, विश्व की 40 प्रतिशत जनसंख्या है वो अधिकतम तीन जो देश हैं जहाँ पर सबसे अधिक जनसंख्या मिलती है, जिसमें चीन है, भारत है और संयुक्त राज्य अमेरिका, यहीं पर निवास करती है।
अब हम जनसंख्या वितरण के प्रारूप में दूसरा प्रारूप देखते हैं, जो है द्वितीय श्रेणी का प्रारूप। ये द्वितीय श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत हम ऐसे स्थानों को या विश्व के ऐसे क्षेत्र को रखते हैं जहाँ पर हमें जनसंख्या जो है वो मध्यम मिलती है, ना बहुत अधिक जनसंख्या निवास करती है, ना ही बहुत विरल या न्यून जनसंख्या वाले जो बहुत कम जनसंख्या निवास के जो क्षेत्र हैं, इन दोनों के बीच का, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे इसका कारण ये है कि यहाँ पर जो मानवीय दशाएँ हैं वो अपेक्षाकृत अधिक अनुकूल हैं और क्षेत्रों से जो न्यून जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं, इसलिए यहाँ पर आ, हमें जो जनसंख्या का जमाव है वो मध्यम श्रेणी का मिलता है। अब इसमें हम देखते हैं कि कौन-कौन से क्षेत्र हैं जो द्वितीय श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत आते हैं। तो इसके अंतर्गत है पहला आपका यूरोप, और यूरोप के जो भूमध्य सागर के तटवर्ती देश हैं, इन तटवर्ती देशों में हम देखें पुर्तगाल है, दक्षिणी फ्रांस है, इटली, युगोस्लाविया, यूनान, और इसके साथ ही साथ एशिया महाद्वीप में जब हम आ जाते हैं तो एशिया महाद्वीप का जो तुर्की है, इजराइल है, जॉर्डन है, जॉर्डन है और लेबनान। इसके साथ ही जो चीन का पूरा मध्यवर्ती हिस्सा है वो भी इसमें शामिल है। और फिर हम आ जाते हैं उत्तरी अमेरिका में, तो उत्तरी अमेरिका का जो मध्य पूर्वी हिस्सा है वो जनसंख्या के इस द्वितीय श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत आता है। और दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका का हम जो पूरा पूर्वी और पश्चिमी जो तटीय देश हैं, जिसके अंतर्गत ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है, यूरुग्वे है, वेनेजुएला, साथ ही साथ चिली और पेरू का जो तटवर्ती भाग है, तटीय हिस्से जो हैं वो भी इसमें शामिल हैं। और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में हम देखें तो ऑस्ट्रेलिया का जो पूर्वी तटीय भाग है, इन सभी क्षेत्रों में, महाद्वीपों के इन हिस्सों में हमें सामान्य जनसंख्या या हम कहें कि मध्यम जनसंख्या देखने को मिलती है। इसके बाद जनसंख्या वितरण का हम तृतीय श्रेणी या तृतीय स्तर का प्रारूप देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर हमें जनसंख्या का अल्प भाग जो है वो निवास करता है या अल्प जनसंख्या जो है वो निवास करती है। इसका कारण यह ये है कि इस क्षेत्र में जो जलवायु है या हम उच्चावच भूभाग की बात करें, जो धरातली क्षेत्र की बनावट है, वो भी बहुत अनुकूल नहीं है। साथ ही साथ मिट्टी, बहुत उपजाऊ मिट्टी यहाँ पर नहीं मिलती और जल की उपलब्धता भी जो है वो पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलती या हम कहें कि अपर्याप्त जल की उपलब्धता। ये जो कारण है वो यहाँ पर इन क्षेत्रों या प्रदेशों में अल्प जनसंख्या या अल्प मानव समुदाय के निवास के लिए जिम्मेदार हैं। तो इसके अंतर्गत भी हम देखते हैं कि जो विश्व के जितने भी मरुस्थली भूभाग हैं या हम पठारी क्षेत्र की बात करें, ये इसके अंतर्गत आते हैं। और साथ ही साथ जो विषुवत रेखीय क्षेत्र है, तो विषुवत रेखीय भूभाग, भूमध्य रेखीय क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। कनाडा और कनाडा और यूरेशिया का जो टैगा प्रदेश है वो भी जनसंख्या वितरण के इस प्रारूप के अंतर्गत आएगा। और इसके साथ ही साथ एशिया का जो पर्वतीय और पठारी हिस्सा, एशिया ही नहीं, इसके साथ ही साथ विश्व के सभी महाद्वीपों के जो पर्वतीय और पठारी क्षेत्र हैं वो इस अल्प जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। अब हम बात करते हैं जनसंख्या वितरण के चतुर्थ श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत। तो इस प्रारूप के अंतर्गत हम देखेंगे कि जनसंख्या का वितरण जो है इन क्षेत्रों में बहुत ही कम, बहुत न्यून या हम ये कहें कि निर्जन प्राय भी हम इसे कह सकते हैं, जहाँ पर हमें बिल्कुल जनसंख्या नहीं के बराबर मिलती है। तो ऐसे कौन से क्षेत्र होंगे? आपको भी पता है कि विश्व के जितने भी उष्ण और बहुत अत्यधिक शीत मरुस्थल, ये क्षेत्र इसके अंतर्गत आएँगे। फिर चाहे वो पर्वतों के शीर्ष भूभाग की हम बात करें, वो भी इसके अंतर्गत आएँगे। विश्व के जितने दलदली भूभाग हैं वो इसके अंतर्गत आएँगे। और इसके साथ विश्व के जितने भी बहुत अधिक हम कहें कि अत्यंत ठंडे प्रदेश जो हैं वो इस जनसंख्या के चतुर्थ श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत आएँगे, क्योंकि यहाँ पर जलवायु तो अनुकूल है ही नहीं आ, कुछ क्षेत्रों में, चाहे हम मरुस्थल की बात करें या एकदम ठंडे प्रदेशों की बात करें, ये मानव निवास के अनुकूल नहीं है, यहाँ पर हम जाकर निवास नहीं कर सकते। और चाहे हम बात करें धरातली भूभाग की, तो भूभाग भी जो है वो या तो मरुस्थली है या दलदली है या उबड़ खाबड़ भूमि, जब हम बात कर रहे हैं कि पर्वतों के जो शीर्ष भाग हैं, तो ये सभी क्या है, ये आ, मानव निवास के अनुकूल नहीं है, मनुष्य यहाँ पर निवास नहीं कर सकता। तो ये सभी कारक हैं जो इस चतुर्थ श्रेणी के प्रारूप के अंतर्गत न्यून या हम कहें कि निर्जन प्राय क्षेत्र होने के लिए जिम्मेदार हैं।
तो ये तो हो गया जनसंख्या वितरण का प्रारूप। अभी हम थोड़ा सा इसमें रिवाइज कर लेते हैं। जब हम जनसंख्या वितरण की बात कर रहे हैं और हमने कहा था कि किसी क्षेत्र की जनसंख्या का अध्ययन करना, मानव समूह का अध्ययन करना हमारे लिए इसलिए आवश्यक है क्योंकि ये किसी राष्ट्र के विकास के लिए जिम्मेदार है। चाहे भले ही कितनी ही मात्रा में, कितनी ही कीमती संसाधन जो हैं वो किसी क्षेत्र में उपलब्ध हो, लेकिन यदि वहाँ मानव समुदाय नहीं है और यदि है भी तो वो अशिक्षित है, प्रौद्योगिकी से, प्रौद्योगिकी के रूप में, तकनीक के रूप में उन्नतशील नहीं है, तो फिर उस देश के विकास की कल्पना नहीं की जा सकती। एक छोटा उदाहरण हम इसमें देखते हैं। हम बात कर लें मध्य अफ्रीका की। संसाधन तो यहाँ बहुत उपलब्ध हैं, लेकिन यहाँ पर जनसंख्या जो है वो उतनी मात्रा में उपलब्ध नहीं है और है भी तो बहुत विकसित जनसंख्या देखने को नहीं मिलती, इसलिए इस क्षेत्र का उतना अधिक विकास नहीं हो पाया है। लेकिन वहीं हम बात कर लें जापान की, तो जापान एक विकसित राष्ट्रों में से एक है, लेकिन हम ये देखेंगे कि बहुत ज़्यादा वो देश संसाधन संपन्न नहीं है। संसाधन के रूप में तो वो संपन्न है ही नहीं, और साथ ही साथ हम दूसरी बात ये भी देखेंगे कि चूंकि एक द्वीपीय देश है तो इसके साथ ही साथ जो प्रशांत महासागरी जो ज्वालामुखी मेखला या हम कहें अग्निवलय जो यहाँ पर से होकर निकलता है, जो बहुत अधिक ज्वालामुखी या भूकंप का क्षेत्र है, उसके अंतर्गत आता है ये देश। और चूंकि तटीय देश है, द्वीपीय देश है, इसलिए हमेशा यहाँ पर जो चक्रवाती हिस चक्रवाती दशाएं हैं, सुनामी से संबंधित दशाएं हैं, समुद्र से उठने वाली जो तूफानी दशाएं हैं, उसकी भी मार इस देश को झेलनी पड़ती है। लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि ये देश अपने आप को फिर से तैयार कर लेता है। फिर से चाहे लाख यहाँ पर विनाशी दशाएं उत्पन्न हों, लेकिन हम देखेंगे कि एक विकसित राष्ट्र के रूप में पूरे विश्व में ये अपने आप को फिर से स्थापित कर लेता है। तो इसका कारण क्या है? संसाधन है नहीं और विपरीत दशाएं यहाँ पर मिल रही हैं, क्योंकि यहाँ पर जो रहने वाली जनसंख्या है, मानव का जो समूह है, ये बहुत अधिक शिक्षित है और साथ ही साथ उन्नत और हम कहें कि आधुनिक प्रौद्योगिकी से बहुत अधिक सुशिक्षित है, संपन्न है और इसी कारण इस देश की जो जनसंख्या है वो इस राष्ट्र को पूरे विश्व राजनीति में अपने रूप में एक विकसित देश के रूप में खड़ा होने में या खड़ा करने में सक्षम है। तो इस बात का महत्व हम इसी बात से लगा सकते हैं कि लाख संसाधन हो, लेकिन वहाँ पर जो जनसंख्या है या जो रहने वाला मानव समूह है वो विकसित नहीं है, तो फिर हम जितने भी संसाधन, जितने भी कीमती संसाधन मिले वो हमारे लिए पूरी तरह से बेकार हैं। और इसी कारण से हम, हमने देखा कि जनसंख्या का वितरण तो हम जनसंख्या के वितरण का अध्ययन तो करेंगे ही, और साथ ही साथ अब अब आगे हम देखते हैं जनसंख्या के घनत्व के विषय में। तो घनत्व पर जाने से पहले आप पुनः एक बार आपके सामने ये जो मानचित्र है विश्व का, उसका बहुत अच्छी तरह से अवलोकन कर लें और इस मानचित्र के माध्यम से आप बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं इस बात का कि जनसंख्या का वितरण जो है वो पूरे विश्व में असमान रूप में देखने को मिल रहा है। कहीं पर बहुत अधिक जनसंख्या है और कहीं पर हमको बहुत कम जनसंख्या का निवास देखने को मिल रहा है। अब हम बात करते हैं जनसंख्या के घनत्व की। जनसंख्या घनत्व जो है ये भी जनसंख्या का एक, जनसंख्या के अध्ययन का एक महत्वपूर्ण भाग है या हम पहलू है कह सकते हैं, जहां जनसंख्या वितरण जो है वो जनसंख्या का फैलाव दिखाती है कि कितनी कितनी जनसंख्या कहां कहां निवास कर रही है। वहीं जनसंख्या के घनत्व से हम किसी स्थान पर, किसी प्रदेश पर, किसी राष्ट्र पर जनसंख्या के जमाव का अध्ययन करते हैं। इसे एक फार्मूले से हम पता लगा सकते हैं। जनसंख्या के घनत्व को हम प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या के आधार पर इसका मापन करते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे प्रति वर्ग किलोमीटर, <clears throat> तो प्रति वर्ग किलोमीटर में हम देख रहे हैं कि एक किलोमीटर चौड़ाई, एक किलोमीटर लंबाई और ऊंचाई की हम बात कर रहे हैं। तो इतने ही क्षेत्र में जितनी जनसंख्या का जमाव है, जितने व्यक्ति यहाँ पर रह रहे हैं, उसे हम क्या कहेंगे? जनसंख्या का घनत्व, जनसंख्या का जमाव या जनसंख्या का दबाव।
क्योंकि एक कमरे में जितने व्यक्ति रह रहे हैं तो उसके आधार पर उस कमरे में वहाँ रहने वाले व्यक्तियों का दबाव जो है, इसका मापन हम कर सकते हैं। मान लो एक छोटा सा घर है और उस घर में दस व्यक्ति निवास कर रहे हैं, दस लोग रहते हैं और वहीं एक बहुत बड़ा बंगला है और उस बंगले में मात्र दो व्यक्ति रह रहे हैं। तो हम क्या देखेंगे कि इस बंगले पर तो वहाँ रहने वाले व्यक्तियों का दबाव नहीं के बराबर पड़ रहा है, क्योंकि वो बहुत खुले हुए रूप में रह रहे हैं, पर्याप्त जगह है उन दो व्यक्तियों के लिए रहने के लिए। लेकिन वहीं एक छोटे से कमरे में जहाँ पर दस व्यक्ति रहने के लिए मजबूर हैं तो वहाँ हम देखेंगे कि उस छोटे से कमरे में व्यक्तियों का दबाव, उनका प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, क्योंकि वो जगह उतने व्यक्तियों के रहने के लिए अपर्याप्त है। तो जनसंख्या घनत्व का अध्ययन हमारे लिए इसलिए अनिवार्य हो जाता है क्योंकि हम देख रहे हैं कि लगातार आ, हमारे देश में ही नहीं पूरे विश्व में जनसंख्या जो है वो बढ़ रही है। हर जनगणना में हम ये देख रहे हैं कि हमारे देश की जनसंख्या में भी लगातार वृद्धि की दर जो है वो दर्ज की जा रही है। लेकिन पूरे विश्व को हम अलग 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 क्षेत्रों में अलग अलग देशों में बांट रहे हैं अलग अलग महाद्वीपों में बांट रहे हैं तो उनकी जनसंख्या जो है वो बढ़ रही है या कम हो रही है, लेकिन उनका क्षेत्रफल जो है वो तो फिक्स है, स्थिर है। जनसंख्या क्षेत्रफल को घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता। तो जहाँ पर क्षेत्रफल कम है और जनसंख्या अधिक निवास कर रही है, उस क्षेत्र में जनसंख्या का दबाव बहुत अधिक पड़ रहा है और जहाँ पर क्षेत्रफल अधिक है लेकिन जनसंख्या कम निवास करती है तो वहाँ पर जनसंख्या का दबाव बहुत कम या नहीं के बराबर मिलता है। तो जनसंख्या का दबाव कितना ज़्यादा है या कितना कम है, ये इस पर भी इस बात पर ये भी निर्भर करता है कि वहाँ रहने वाले लोगों का पोषण, उनका रहन-सहन, आय का स्तर कैसा होगा। तो आइए हम बात करते हैं जनसंख्या घनत्व की। तो यदि हम एक सामान्य अर्थ में बात करें कि जनसंख्या घनत्व क्या है, तो प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। या और सामान्य अर्थ में हम कहें तो किसी क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों की जो संख्या है और उस क्षेत्रफल का अनुपात, इसे जनसंख्या घनत्व कहा जाता है।
अब जनसंख्या घनत्व हम इसे एक मापक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं या मापक के रूप में मान सकते हैं, जो हमें किसी क्षेत्र की भूमि और वहाँ पर जो निवास कर रहे मनुष्य या व्यक्ति हैं उनके बीच परिवर्तनशील संबंधों का हमें ज्ञान कराता है या हमें इसकी सूचना देता है। भाई क्षेत्रफल और जनसंख्या का अनुपात या व्यक्तियों का अनुपात, तो अभी हमने कहा ना कि क्षेत्रफल तो सभी का लगभग निश्चित है, लेकिन जो वहाँ पर व्यक्तियों की संख्या है वो परिवर्तनशील है, तो हम इसे एक मापक के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। अब जब हमने मापक कहा तो हम ये देख लें कि प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या के रूप में इसका मापन किया जाता है। जनरली जो जनसंख्या का घनत्व है आ, वो अंकगणितीय जो घनत्व होता है वो अधिकतर यूज़ किया जाता है और इस अंकगणितीय घनत्व को आ, निकालने का फार्मूला होता है जनसंख्या बटे क्षेत्रफल, या मैं ये कहूँ कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्रफल। मान लीजिए कोई क्षेत्र है और इस क्षेत्र की जो जनसंख्या है वो एक लाख पचास हजार व्यक्ति उस क्षेत्र में निवास करते हैं या किसी शहर में निवास करते हैं, और उस शहर का जो कुल क्षेत्रफल है वो सौ वर्ग किलोमीटर है। तो एक लाख पचास हजार कुल जनसंख्या हो गई और बटे उस नगर का जो क्षेत्रफल है वो सौ है, इसको हम भाग दे देंगे तो हमारे पास जो आंकड़ा है वो आ जाता है पंद्रह सौ। तो पंद्रह पंद्रह सौ जो है वो उस शहर का जनसंख्या घनत्व होगा, मतलब वहाँ पर एक वर्ग किलोमीटर में कुल पंद्रह सौ व्यक्ति जो हैं निवास करते हैं। अब ये अंकगणितीय घनत्व के अतिरिक्त हम जनसंख्या के घनत्व को, को आ, कुछ और भी मेथड हैं, कुछ अलग और फार्मूले हैं जिनके माध्यम से निकाल सकते हैं, जिसमें दूसरा है आपका कायिक घनत्व। कायिक घनत्व हमें ये बताता है कि किसी क्षेत्र या किसी देश की जो कुल कृषि भूमि है, है ना, कुल कृषि भूमि और वहाँ पर रह रही कुल जनसंख्या का अनुपात, इनके बीच का जो संबंध है वो हमें कायिक घनत्व से ज्ञात होता है। तो इसे हम कैसे निकालेंगे? इसे निकालने का फार्मूला है देश की कुल जनसंख्या और बटे उस देश का या उस क्षेत्र की कुल कृषि योग्य भूमि। इस आ, इससे जो निकल कर आएगा वो हमारा कायिक घनत्व हो जाएगा।